दोस्तों State Bank of India का नया वाले ATM कार्ट आप भी प्राप्त किये हैं और दोस्तों SBI का नया वाले ATM कार्ट आप भी प्राप्त किये हैं उसका पीन बनाना चाहते हैं तो लाइब हम बताएंगे कैसे आप उसका पीन जनरेशन करेंगे 2024 के हिसाब से सारा कुछ step by step process आपको बताने वाला हो आपको बताना चाहूंगा या तो आपने नया account खुलाए होंगे तो 10 से 15 दिन बाद आपके घर ATM कार्ट पोस्ट आपिस के मदल से आ गया होगा या तो आपका पहले से ATM कार्ट रहा होगा वह कार्ट expired हो गया होगा तो नया वाला ATM कार्ट आपके घर आया होगा उसका पीन या तो आप बनाना चाह रहे होगे या तो आल रेड़ी आपके पास ATM कार्ट होगा उसका पीन आपको नहीं पता भूल गये होगे तब आप बनाना चाह रहे होगे इन तीनों case में process एक ही है सारा कुछ आपको अच्छे से सिखाऊंगा और कुछ जरूरी बाते आपको ध्यान से सुनना भी होगा आए बताते हैं कैसे देखे ATM का पीन आप दो तरीके से बना सकते हैं एक State Bank of India के ATM मसीन पर जाके बनाना है और एक आप बना सकते हैं यदि आप इंटरनेट बैंकिंग लेए हैं तो घर बैठे आप बना सकते हैं तो इस वीडियो में मैं जो process बताऊंगा वह ATM मसीन के थ्रू बताने वाला हो तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा कुछ जरूरी चीजें हैं जो आपको लेकर ATM मसीन पर चलना होगा जैसे आपको अपना बैंक पास्बुक ले लेना है लिंक वाला मॉबाइल नमबर ले लेना है और वह मॉबाइल नमबर रिचार्ज होना जरूरी है जो आपके अकाउंट से लिंक है क्योंकि उस पर OTP आएगी और अपना नयवाल ATM कार्ड ले लेना है यह तीन चीजे लेकर आपको अपने नजदी की State Bank of India के ATM मसीन पर चलना है उसके बाद आए मैं आपको लाइब प्रोसेस बताता हूं कि वहां पर कैसे कैसे क्या करना है तो Hello and Welcome दोस्तों आप देखें Android जंक्सा नीटोब चैनल और मैं नाम है रूपेश दोस्तों आए चले लाइब ATM मसीन पर चलते हैं और सारा प्रोसेस सिखाते हैं आए लाइब चलते हैं दोस्तों हम आज चुके हैं स्टेट वैंक ओफ इंडिया के अटियम मसीन पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं सबसे पहले जहां ऐरो दिखा रहा हूं इसीक सहारे आप चलिएगा तो आपको अपने ATM कार्ड कुछ इस तरीके से पकड़ना चीप आगे के तरफ होगा और यही ही रुख जाता है बाहर नहीं निकलता है आपको वेट करना होगा तो देखे लिख रहा है प्लीज डूनाट रिमूव और चीप कार्ड लेव यूर कार्ड और इसके बाद ही आप सारा कुछ कर पाएंगे तो अपना कार्ड यहां पर अंदर ही रहने दिजिए अब डिस्प आगे बढ़ रहा है अब प्लीज सेलेक्ट लेंगवेज तो आप अपनी सरलतम भासा लेजिए हम इंगलीस वाले पर टच कर देते हैं जैसे हम इंगलीस वाले पर टच करेंगे थोड़ा सा वेट करना होगा और उसके बाद यहां पर बहुत सारा आपसन आयागा जैसे कि ब प्लीज इंटर्यूर अकाउंट नंबर तो मैंने बोल अर्था ना आपसे पास्बूक लेकर जाने के लिए तो यहां पर अपना खाता संख्या भर दीजिएगा और थोड़ा जल्दे जल्दी खाता संख्या भरिएगा भरने के बाद प्रेसिफ करेक्ट वाले आप्सन पर क किलिक करेंगे अभी प्राटनीट बन बंती है जैसे अपना काड करने लेगे काड को निकाल लेजिए अब बाहर चले से लेएक मिनिट के लिए और देखिया आपके मोबाइल गंटे के लिए सबसे बड़ी बात है कि ध्यान देजिए कि यहां पर गड़ित में नहीं लिखा रहा था जैसे यहीं आपका ना ओटीपी है ध्यान देजेगा गड़ित में रहता है अब दुबारा से जब ओटीपी आ जाए तो अपने मसीन पर जाए और लगा देजिए जैसे दोबारा से लगा देंगे ना उसके बाद आपको क्या करना होगा कुछ वेट करना कुछ पलोगा और फिर से आपके साब ने पूछेगा प्लीज सेलेक्ट अप्लिकेशन आइडी तो डोमेस्टिक वाले आप्सन पर आपको क्लिक करना होगा फिर से ठ IRS और ऐने के बाद फूरी प्रकेर आपको करना है ठीक है मैंने खले करने के बाद यहांपर आजैक्शन ख्ले बवारा से कुलकर आजैने वाला है आपको यहांपर लिखा हूगा होगा फींजिशन के उपर बेंकिंग भीाइं कई आप को देखने मिले गा यहीपर दाहिए साइट पर आफिशन जहां पर क्लिक कर देना है जैसे आपको क्लिक करेंगे और एंटर ईन्ट 10 to 99 और एक्जापल के तरफे 25 तो कोई एंग का यहां पर डाल देजें मैं ने पंच पंच पंढ डाल देया तो यहां प्रजेंट में आपको डाल देना जो चारग को यहीं यहां पर डालने के जबाना नहीं है आपको अपने मन से चारंग का पीन ठीक ना तो मैंने चारंग का पीन अपने मन से डाल देजिए दोबारा से डालेंगे फिर भी इस टाइम भी आपको कहीं कुछ दबाना नहीं है बस पीन भार देजिए पीन भारने के बाद आटोमेटिक आपके सामने ऐसा आपसन आएगा प्लीज वेट ट्रांजेक्शन इस पी बिंग प्रोसिज्ट और इसके बाद यहा काट से छुप गया है इस लाल कलर की बटन को दबा के आप घर चले जाएए आपका पिंट बन गया है वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा बाए बाए दोस्तों